पुन्यदाई रमा एकादश्री की कहानी धर्मराज यूधिश्टर ने भगवान श्री कृष्ण से कहा कार्तिक कृष्ण पक्ष्ण की एकादश्री का क्या नाम है और इसको करने की क्या विधी है और इसके करने से क्या फल मिलता है आप मुझे विस्तार पूर्वक बताएए भगवान श्री कृष्ण ने कहा कार्थिक कृष्ण पक्ष्णी एकादशी का नाम रमा है यह बड़े-बड़े पापो का नाश करने वाली है इसका महातम मैं तुमसे कहता हूँ ध्यान पूर्वक सुनो प्राजीन काल में मुझुक पूर्वक बूंदनाम का एक राजा था उसकी इंद्र के साथ मित्रता थी साथी यम, कुबेर, वरुन और विभीशन भी उसके मित्र थे यह राजा बहुत ही धर्मात्मा, विश्णुभक्त और न्याइप्रिये था और इस राजा की एक कन्या थी जिसका नाम चंद्र और उस कन्या का विवहा चंद्र सेन के पुत्र शोभन के साथ हुआ और फिर एक दिन शोभन अपने सुस्राल आया और उन्ही दिनों पुन्यदाई रमा एकादर्शी भी आने वाली थी जब व्रत का दिन समीब आ गया तो चंद्रभागा के मन में विचार उत्पन हुआ कि मेरे पती अध्यांत दुर्बल है और उसके पिता राजा मुझुकुंद ने धोल बजवा कर सारे राजे में घोशना करवा दी थी कि एकादर्शी को भोजन नहीं करना चाहिए धोल की घोशना सुनते ही शोभन को अध्यांत चिनता हुई और उसने अपनी पद्नी से कहा हे प्रिये अब क्या करना चाहिए मैं किसी प्रकार भी भूख सहन नहीं कर सकूँगा ऐसा उपाए बताओ कि जिससे मेरे प्राण बच जाए नहीं तो भूका रहने से तो मेरे प् पिता के राज में एकादशी के दिन कोई भी भोजन नहीं करता यहां तक की हाथी खोड़ा उट बिली गाए ये सब भी अनजल ग्रहन नहीं करते तो फिर मनुश्य का तो क्या ही कहना यदि आप भोजन करना चाहते हैं तो किसी दूसरे स्थान पर चले जाएए क्योंकि आप यही रहेंगे तो आपको अवश्य ही ये व्रत करना पड़ेगा ऐसा सुनकर शोभन कहने लगा फिर तो मैं अवश्य ही इस व्रत को करूंगा और जो भाध्य में होगा वो देखा जाएगा और इस प्रकार का विचार करके शोभन ने व्रत रख लिया और उस दिन वो भूख प्यास से अत्यांत पिलित होने लगा जब सूर्य नारायन अस्त हो गए और रात्री को जागरन करने का समय आ गया वो समय जो सभी वैश्णवों को अत्यांत खुशी देने वाला था परन्तु शोभन को वो समय बहुत ही दुखताई हुआ क्योंकि उससे जागरन नहीं हो रहा था उससे तो भूख बरदाश ही नहीं हो रही थी प्रातकाल होते ही शोभन के प्राण निकल गए उसकी मृत्यू होने के बाद राजा ने सुगंदित लकडियों से उसका दाह संसकार कराया लेकिन चंद्रभागा ने अपने पिता की आ अपने पिता के घर में ही रहने लगी रमा एकादशी के प्रभाव से शोभन को मंदराचल परवत पर धन धानने से युक्त और शत्रूं से रहित एक सुन्दर देवपुर प्राप्त हुआ वह भवन बहुत ही सुन्दर रतनों वैदुर्य मनी जटित स्वन के खंबो से नि को मूले वस्त्रा भूशनों से युक्त चवर विभूशित गंधर्व और अपसराई भी थी वहां सिंखासन पर आरोड ऐसा शोभाई मान होता था मानों दूसरा इंद्र विराज मान हो एक समे मुचुकुंद नगर में रहने वाला एक सोम शर्मा नामक प्रहमन तेर्थ कर गूमता फिरता उधर जा निकला और उसमें शोभन को पहचान लिया कि यह तो राजा का जमाई शोभन है और यह सोचकर वो उसके पास कया शोभन ने भी उसे पहचान लिया और अपने आसन से उटकर वो उसके पास आया और उसे प्रणाम करके कुशल होने का प्रश्न किया ब्रामर ने कहा कि राजा मुझुकुंद और आपकी पत्नी कुशल है परंतु हे राजन हमें आश्चर हो रहा है आप अपना वृतान्त हमें बताईए कि जो सुन्दर नगर कभी किसी ने नहीं देखा ना ही सुना वो आपको कैसे प्राप्त हुआ तब शोभन ने कहा कार्दिक कृष्न पक्ष की रमा एकादशी का वृत करने से मुझे यह नगर प्राप्त हुआ है परंतु यह अस्थिर है यह स्थिर हो जाएगा ऐसा कोई उपाई कीजिए ब्रामण ने कहा हे राजन यह स्थिर क्यों नहीं है और यह कैसे स्थिर होगा आप मुझे बताईए मैं इसके लिए उपाई अवर्ष्य करूंगा शोभन ने कहा मैंने इस व्रत को श्रधा रहित होकर किया था इसलिए यह सब कुछ अस्थिर है यदि आप मुझे कुन्द क कन्या चंद्रभागा को यह सब बता दे तो यह स्थिर हो जाएगा ऐसा सुनकर उश्रेष्ट ब्रामण ने अपने नगर में लोटकर चंद्रभागा को सारा व्रतांत कह सुनाया ब्रामण के बचन सुनकर चंद्रभागा बड़ी प्रसन हुई और ब्रामण से कहने लगी हे ब्रामन ये सब बाती आपने प्रत्यक्ष देखी है या स्वब्न बता रही है ब्रामन कहने लगा हे पुत्री मैंने तुम्हारी पती को प्रत्यक्ष देखा है साथ ही किसी से विजय ना हो ऐसे देवताओं के नगर के समान उनका नगर भी देखा है और उन्होंने कहा है कि ये नगर स्थिर नहीं है जिस प्रकार वह स्थिर रह सके उसका उपाई करना चाहिए चंद्रभागा ने कहा हे ब्रामन तुम मुझे भी वहां ले चलो मुझे अपने पती देव के दर्शन की लालसा हो रही है मैं अपने किये पुन्य से उस नगर को स्थिर बना दूँगी आप कोई ऐसा कारे करिये जिससे उनका और हमारा सयोग हो सके क्यूंकि वियोगी को मिला देना महान पुन्य है सोम शर्मा यह बात सुनकर चंद्रभागा को लेकर मंद्राचल परवत के समीब वामदेव रिशी की आश्रम पर गया वामदेव जी ने सारी बात सुनकर वेद मंद्रों के उच्चारण से चंद्रभागा का अभिशेक कर दिया तब रिशी के मंद्र के प्रभाव और एकादशी का व्रत करने से चंद्रभागा का शरीर दिव्य हो गया और वह दिव्य गती को फ्राप्त हुई इसके बाद बड़ी प्रसंता के साथ वो अपनी पती के निकट गई अपनी प्रिये पत्नी को आता देख शोभन बहुत प्रसंन हुआ और उसे बुलाकर उसने अपनी पाई तरफ बिठा लिया चंद्रभागा कहने लगी हे प्रानात आप मेरे पुन्ने को ग्रहन कीजिए अपने पिता के घर जब मैं आठ फर्ष की थी तब से विधी पूर्वक एकादशी के व्रत को श्रधा पूर्वक करती आ रही हूँ इस पुन्ने के प्रताप से आपका यहनगर स्थिर हो जाएगा और समस्त कर्मों से युक्त होकर प्रलै आने के अंत तक यहीं रहेगा और इस प्रकार चंद्रभागा दिव्य आबुष्णूं और वस्त्रों से सुसच्चित होकर अपने पती के साथ आनंद पूर्वक रहने लगी हे राजन यह मैंने रमा एकादशी का महत्तम कहा है जो मनुष्य इस प्रत को करते हैं उनके भ्रम मित्यादी समस्त पाप नश्ट हो जाते हैं कृष्ण पक्ष और शुक्ल पक्ष दोनों की एकादशिया समान है इनमें कोई भेदभाव नहीं है दोनों समान फल देती हैं जो मनुष्य इस महत्तम को पढ़ते अत्वा सुनते हैं वे समस्त पापों से छूट कर विश्टू लोग को प्राप्त होते हैं तो ये थी रमा एकादशी की व्रत कथा आपको ये कथा कैसी लगी कमेंट करके जरूर बताएं झाल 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 झाल